कि भारतीय जनता पार्टी, अब मोदी जी तो बिल्कुल मौन हो गए थे, इस पर खामोश हो गए थे राम मंदिर को लेकर के। पहली बार उन्होंने चुप्पी तोड़ा शिवसेना के वहाँ जाने के बाद, जब उद्धव ठाकरे जब चले गए, जब उद्धव ठाकरे ने वहाँ नारा दिया कि पहले मंदिर फिर सरकार, तो फिर मोदी जी जो है उनको इतना उससे जो है ट्रीटमेंट मिला मोदी जी को कि उनकी चुप्पी टूटी। अब क्या वो बोले कि कांग्रेस नहीं चाहती है राम मंदिर बने। अरे हम कहते हैं आप बिल ले आइए, अगर कांग्रेस जो है उसका विरोध करेगी तो उसका चेहरा बेनकाब होगा, हम सब लोग समझेंगे कि कांग्रेस विरोध कर रही है। अब आप एस सी एस टी पर तो कांग्रेस से नहीं पूछते हो, आप बिल ले लेते हो, आप ट्रिपल तलाक पर का जो है तो कानून बना लेते हैं, और जब राम मंदिर की बात आती है तो आप निशाना साधते हैं कि कांग्रेस, आप पहले आप ले आइए, यदि कांग्रेस विरोध करेगी तो हम सब लोग संतोष कर लेंगे कि ये हो जाए। अभी आप तो प्रयास ही नहीं कर रहे हो, ऐसे कैसे मान ली कांग्रेस विरोध करेगी। तो ये कहीं न कहीं से जो है बीजेपी जो है गौ हत्या को बढ़ावा दे रही है, हिंदू मंदिरों को तोड़वा रही है, और ऊपर से जो है ये हिंदूवादी चेहरा का जो है मुखौटा पहन करके और हिंदू विरोध में काम कर रही है। बीजेपी की बहुत बड़ी साजिश है। और मैं आपको बता दूं, अमित शाह का एक अभियान चल रहा है, ये शाकाहारी को पैसा बांट रहे हैं, मांसाहारी को भैंसा बांट रहे हैं, और विश्व हिंदू परिषद को मोटी रकम दे करके और ये चाहते हैं कि जो धर्माचार्य पैसा लेके मान जाए उनसे बीजेपी का प्रचार कराओ। लेकिन मेरे जैसे जो धर्माचार्य हैं वो न बिक सकते हैं और न डर सकते हैं। हाँ, ये जरूर है कि भारतीय जनता पार्टी की इस समय मेजोरिटी में शासन सरकार है, आज उनका मेयर से राष्ट्रपति थे, वो हत्या करा सकते हैं, और मेरे साथ ऐसा दुर्व्यवहार हो चुका है। बताइए, जब मैं एक अक्टूबर से आमरण अनशन पर था, मेरे आमरण अनशन में आप जानते होंगे, मैंने दिल्ली गया, न बम्बई गया, और न कोई मैंने रोड जाम किया, न मैंने कोई, कोई नारेबाजी किया, मैंने बिल्कुल शांतिप्रिय ढंग से था, एकदम शांतिप्रिय ढंग से। लेकिन मुझे यहाँ से घसीट के ले जाया गया और इसके बाद वहाँ जो कीर्तन हो रहा था, डंडा पटक के जय श्री राम का कीर्तन बंद कराया गया, और बारह घंटे तक कोई ट्रीटमेंट नहीं। अगर मेरी तबीयत ज़्यादा नाजुक थी तो तुरंत ट्रीटमेंट शुरू करते, और बारह घंटे तक क्या कहते रहे, योगी जी मिलने आएंगे आपसे, योगी जी आ रहे हैं, योगी जी। फिर कहते हैं ऐसा है, योगी जी कहे हैं कि आपका जो है पहले स्वास्थ्य ठीक हो, अब फिर जो है पुलिस लगा के ट्रीटमेंट शुरू करते हैं। और इसके बाद वहाँ योगी जी जब मिलते हैं हमसे तो योगी जी कहते हैं कि मैं आपकी वार्ता प्राइम मिनिस्टर से करा देता हूँ और वहाँ आप अपना पक्ष रखिए, कोई हल निकल जाएगा। अब इसके बाद फिर वो भूल जाते हैं, जब दिया जलाने आते हैं तो मुझे नज़रबंद करा देते हैं कि बाबा कहीं पूछ न दें कि भाई आपका, आप अपनी बात से मुकर क्यों गए हैं। तो ये कहीं न कहीं से भारतीय जनता पार्टी भारतीय संस्कृति को नष्ट करने के लिए जो है प्रयासरत है। और योगी जी कोई साधु नहीं है। योगी जी के अंदर जो है, आपको क्या बताऊं, पहले जो हम लोग उम्मीद किए थे, अब मुझे तो ऐसा लग रहा है कि ये लोग, ये इन लोगों के भारतीय जनता पार्टी की हिंदू संस्कृति खत्म करने की बहुत बड़ी साजिश थी। और जो हिंदू समाज को जो है अपने भरोसे में लेकर के और इतने लंबे आ, आ, अगर ऐसा नहीं होता तो आप समझिए, हम लोग भाजपा के प्रचारक थे, केवल इस उम्मीद में थे कि जब ये सरकार जो है सेंट्रल में और स्टेट में दोनों जगह होगी तो मंदिर बन जाएगा।
लेकिन देखिए, हम लोग आशावान थे कि बाबर काल में जो चालीस हज़ार मंदिर तोड़े गए थे वो सब जो है चालीस हज़ार मंदिर बन जाएंगे, लेकिन भगवान राम को एक छत नहीं मिल पाई। और गाय गौ सेवा करने वालों को मोदी जी स्वयं कहते हैं गौ सेवकों के गुंडे हैं। तो ये कहीं ना कहीं से भारतीय संस्कृति के विपरीत सरकार है। और अब मैं, मैंने तो घोषणा कर दिया है, मैं अपनी चिता, चिता भी लगा चुका हूँ, चिता का पूजन भी कर चुका हूँ। और हमने घोषणा किया है कि हिंदुस्तान में जहाँ सौ करोड़ हिंदू रहते हैं और सौ करोड़ हिंदुओं का सबसे बड़ा तीर्थ अयोध्या, दुनिया जानती है कि भगवान राम की जन्मभूमि है, जहाँ रामलला पैदा हुए। आज भगवान राम को एक छत नहीं दे पा रही सरकार। राम जी के नाम पर एक चाय बेचने वाला आज विमान से उड़ रहा है, दुनिया की जो है विजिट कर रहा है, पीएम बन गया, लेकिन वो अयोध्या नहीं आए। और रामलला के लिए आज तक उनके लिए एक छत देने के लिए कोई भी विकल्प नहीं रहा।